Hello friends, welcome to online academy. आज हम लोग देखने जा रहे हैं जो UP VIDHAN SABHA RO ARO का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके क्वेश्चन आंसर को देखेंगे, ANS_KEY को देखेंगे। अगर आपको उसमें कोई अभी आंसर सही नहीं लगता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आइए चलिए देखते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी कीजिए। आइए देखते हैं। तो ये पेपर जो है वो दो पार्ट में है। पहला जो है वो जीएस का पार्ट है, जीएस जिसमें कि 50 क्वेश्चन है और हिंदी वाले में भी 50 क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान नहीं है? तो इसमें जो सही मिलान नहीं है वो बी ऑप्शन है, vitamin B twelve beri beri, जबकि ये होना चाहिए बी वन। बाकी ए से रतौंधी, ए की कमी से रतौंधी होता है, ई से मांसपेशियां कमजोरी और के खून का थक्का जमने में बढ़ा हुआ समय। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपका, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक राज्य पंचायती राज स्थापित करने वाला प्रथम राज्य था? तो इसका आंसर है जो है वो राजस्थान, राजस्थान के नागौर जिले में स्थापित हुआ था। नेक्स्ट है, यदि काले को लाल कहा जाता है, लाल को पीला और पीले को नीला, तो नीले को हरा कहा जाता है, तो आसमान का रंग क्या होगा? तो आसमान का रंग नीला होता है, नीले को हरा कहा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव अंगीकार किया? तो देखिए ये लाहौर अधिवेशन था, इकतीस दिसंबर को, रावी नदी के तट पर उन्नीस सौ उनतीस ये था शायद 1929 में, ठीक है, लाहौर में हुआ था। तो इसका जो आंसर बी है, पूर्ण स्वराज प्रस्ताव लाहौर में। नेक्स्ट जो है वो रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करेंगे तो सी आंसर सही होगा इसका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत का लघु रूप कहलाता है? तो इसका आंसर मॉरिशस है, मॉरिशस को ही कहा जाता है मिनी इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा एक स्थल गुजरात में स्थित है? तो इसका जो आंसर होगा वो लोथल होगा, क्योंकि वो लोथल वहाँ पे बंदरगाह था उस समय पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नालंदा बौद्ध विहार का निर्माण कराया था? तो इसका आंसर है कुमार गुप्त प्रथम। और नेक्स्ट है, नागार्जुन स्तूप का निर्माण किस युग में हुआ था? तो इसका आंसर है गुप्त युग, सी। नेक्स्ट है, भारत में कंजली आर्द्रभूमि क्षेत्र वेटलैंड, ठीक है, ये कांजली वेटलैंड ये पंजाब में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा किसान आंदोलन सीधे तौर पर असहयोग आंदोलन से प्रभावित था? अब देखिए क्वेश्चन पूछने का पैटर्न किस तरह से चेंज कर रहा है। असहयोग आंदोलन, जब असहयोग आंदोलन चल रहा था उस समय अवध किसान आंदोलन भी, विद्रोह कह लीजिए, आंदोलन कह लीजिए, अवध किसान भी ये ये भी चल रहा था उस समय। अब देखिए ये अवध में ये सब भी आते हैं, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, रायबरेली रायबरेली, फैजाबाद, ये सब भी थे उसमें। तो अब यहाँ पे सीधे सीधे नाम बोल दिया है, रायबरेली और फैजाबाद, तो इससे थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। तो इसका आंसर जो है वो सी होगा। नेक्स्ट है, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति है। तो जो एसी को डीसी में चेंज करता है वो रेक्टिफायर होता है, रेक्टिफायर ही चेंज करता है उसको। नेक्स्ट है, प्रमुख गरीबी निवारण पहल जीविका से संबंधित पहलू कौन सा है? तो इसका जो आंसर है वो है आजीविका प्रोत्साहन, सी आंसर है। नेक्स्ट है, मिरर इमेज की बात कर रहा है, पूछ रहा है मिरर इमेज कौन सा है इसका। तो अब देखिए इसको जैसे मिरर इमेज डालेंगे तो ये जाहिर सी बात है कि ये इस तरह से आएगा, ठीक है। और ये ऐसे है तो जब भी एंड करेगा तो इस तरह से करेगा, तो इसमें यही वाला है जिसमें कि ये एंड कर रहा है, तो सी आंसर है इसका। नेक्स्ट जो है वो है यूरोप महाद्वीप में सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अब देखिए इसमें ऑप्शन ऐसा बनाया है कि आप आसानी से कर लेंगे, माउंट एल्ब्रूस। अब चूंकि ये ईरान के ऊपर में है, और यहीं अगर ऑप्शन में माउंट इरेबस भी होता तब लोग कंफ्यूज कर जाते, ठीक है। ये माउंट इरेबस जो है वो अंटार्कटिका में है, तो इसमें जो है अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है माउंट इरेबस और माउंट एल्ब्रूस में। तो इसका जो आंसर है वो है माउंट एल्ब्रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्री कैम्ब्रियन युग की चट्टानें पाई जाती हैं, तो ये अरावली में ही है और तो कहीं नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस घटना से पहले घटित हुआ? तो आंसर इसका है, अब देखिए ये क्वेश्चन भी देखिए पूछने का तरीका, आ, किस घटना से पहले घटित हुआ। तो देखिए पूर्ण स्वराज का संकल्प ये भी पहले हो चुका था, दांडी मार्च स्टार्ट हुआ उसके बाद ही सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ, तो ये दो तो ऐसे निकल गए, ठीक है, बचता है ये दोनों ऑप्शन। अब देखिए जिस समय सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन पहले स्टार्ट हो चुका था, उसके बाद गांधी इरविन समझौता होता है, तो एक ऑप्शन ये भी मारने का चांस होता है। लेकिन चूंकि ये कह रहा है कि घटना से पहले घटित हुआ था, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन है, ये भी ऑप्शन है, लेकिन जब गांधी इरविन समझौता हुआ था उस दौरान सविनय अवज्ञा आंदोलन जो ग्यारह सूत्री मांगे थी उसमें लास्ट में इस पे भी वो होने वाला था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को भी समाप्त करने के लिए आ, बात चल रही थी। तो इसका मतलब है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन उस समय चल रहा था, ठीक है, ख़त्म नहीं हो हुआ था पूरी तरह से। तो अगर कोई इसमें आंसर है तो वह है क्रिप्स मिशन, क्योंकि ये 1942 के समय आया था, ठीक है। तो उस इस समय तक ये घटना घट चुकी थी, तो इसका आंसर जो है वो सी होगा, इसलिए कंफ्यूज ना हो। ये हालांकि बाद में हुआ था गांधी इरविन समझौता, लेकिन ये उस समय चल रहा था सविनय अवज्ञा आंदोलन, उसके बाद समझौते के बाद ही खत्म हुआ है। नेक्स्ट है जो है वो आपका दिल्ली सल्तनत के शासक के रूप में रजिया सुल्तान का उत्तराधिकारी कौन बना? तो आंसर इसका है बहराम शाह। नेक्स्ट है दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कीजिए और उसे चुनिए जो मध्य में आता है, ठीक है। तो अब देखिए ये जैसे है, अगर आप इसको डिक्शनरी के हिसाब से, जैसे डिक्शनरी देखते हैं, अगर उस हिसाब से इसको एडजस्ट करेंगे तो बीच में स्नूकर आएगा, ठीक है। पहले एस एच ए, फिर एस एच ओ, फिर उसके बाद एस एन ओ, फिर तब इस तरह से, फिर एन के बाद ओ एस ऐसा आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आ, किसी एक निश्चित कूट भाषा में इसको ये लिखा जाता है तो इसको क्या, इसको क्या लिखा जाएगा। अब देखिए ये है सी ए एन, तो एन एस सी लिख रहा है, ठीक है। तो ए बी आर है तो आर बी ए लिखेंगे इसको अगर, तो इसमें एक ही ऑप्शन है जिसमें इस तरह का दिख रहा है ये ए ऑप्शन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपका है प्लांट टिश्यू कल्चर के पिता है, तो ये हेबरलैंड है, ठीक है, इंग्लिश में हिंदी में देख लीजिए। नेक्स्ट है आपका भारतीय स्वतंत्रता के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो जे बी कृपलानी है, सी ऑप्शन सही है इसका। नेक्स्ट जो है वो आपका निम्नलिखित में से किस वर्ग के वरिष्ठ नागरिकों के लिए केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय वयोश्री योजना प्रारंभ की गई है? अब देखिए ये चीज़ मैंने करंट में पढ़ा रखा आप लोगों को, तो इसका जो आंसर है वो है सी, बीपीएल। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस शहर में गृह मंत्रालय ने भारत में पहली साइबर अपराध निरोधक इकाई आश्वस्त, अब इसका इंग्लिश वर्जन देख लीजिए, आश्वस्त, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आगे एग्जाम में भी आ सकता है। आश्वस्त की शुरुआत की है, तो इसका जो आंसर है वो है गांधीनगर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कोविड नाइन्टीन महामारी के समय में निम्न में से किस एक्ट के तहत भारत सरकार ने फेस मास्क व सैनिटाइजर अनिवार्य वस्तु घोषित किया? अब देखिए कंफ्यूजन इसमें क्या हो सकता है कि जो अब ऐसा भी हो सकता है कि ये जो तालाबंदी जो हुई थी वो किस एक्ट के तहत, दिमाग में ये तुरंत हिट कर जाएगा, तो महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे भी लगा सकते हैं, जबकि ये कह रहा है कि फेस मास्क और सैनिटाइजर को अनिवार्य वस्तु उस समय घोषित किया गया कोविड नाइन्टीन महामारी के समय, तो किस एक्ट के तहत? आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित देशों में से किसको भारत ने से I N S Sindhuvir मिला है? ये क्वेश्चन भी मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को। इसका आंसर म्यांमार। पहले सिंधुवीर जो है वो पहले रसिया से भारत को मिला और फिर भारत ने इसको म्यांमार उसके फेरबदल करके और इसको म्यांमार को दे दिया। ठीक है, ये मैं पढ़ा चुका हूँ करंट में, अगर करंट का वीडियो आप देखेंगे तो ये है उसमें। नेक्स्ट जो है वह निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें रेलवे मार्ग की कुल लंबाई सर्वाधिक है? तो इसका जो आंसर है वो है यूपी। देखिए इसमें रेलवे की बात कर रहा है, ठीक है, रेलवे की। ज़्यादातर लोग महाराष्ट्र मार देंगे क्योंकि सड़-, सबसे ज़्यादा सड़कों का जो है लंबाई और घनत्व महाराष्ट्र में है, तो ये रेलवे की बात कर रहा है, तो यूपी इसका आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 2018-19 के अनुसार निर्यातों में भारतीय राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान था, तो ये पांचवा है। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत है? तो इसका जो आंसर है वो है आपका पवन ऊर्जा, गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत। देखिए अब ये क्वेश्चन जो है, स्टील की मिश्र धातु का उपयोग ऑटोमोबाइल के पार्ट्स जैसे एक्सल व बाल बियरिंग बनाने में किया जाता है, वह है। अब देखिए अगर ये एक्सल और बाल बियरिंग की बात नहीं करता तो इसमें निकल स्टील भी सही था, क्रोमियम स्टील भी सही था, स्टेनलेस स्टील भी सही था, लेकिन ये अब एक्सल और बाल बियरिंग की बात कर रहा है तो स्टेनलेस स्टील इसका सही आंसर है। बाकी ऑटोमोबाइल के पार्ट्स बनाने में निकल स्टील और क्रोमियम का भी इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, शुंग राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका आंसर है देवभूति। नेक्स्ट है, भारत में किस वर्ष में योजना आयोग की स्थापना की गई? इसका आंसर है 1950। कोरोना की स्पुतनिक वैक्सीन निम्न, निम्नांकित में से किस देश द्वारा विकसित की गई है? ये एक अभी मैं पढ़ा चुका हूँ करंट अफेयर में अभी, इसका आंसर रसिया है, सी आंसर है। नेक्स्ट जो है वो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? तो इसका जो आंसर है वो पैंसठ वर्ष, सी ऑप्शन है सही। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है, तो आर्टिकल 356 के अंतर्गत लागू किया जाता है ये। नेक्स्ट है, हरिदास जयंती प्रतिवर्ष कहाँ मनाई जाती है? तो ये इसका आंसर है वृंदावन में। वृंदावन में हरिया, हरिदास जयंती मनाया जाता है। यूपी स्पेशल क्वेश्चन आ गया ये।
निम्नलिखित में से किसका संबंध रेशम कीटों में से, रेशम कीटों से है? तो इसका जो आंसर है वो है सेरीकल्चर। सेरीकल्चर का जो है संबंध वो है आपका रेशम कीट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भूपर्पटी में सर्वाधिक बहुलता में उपस्थित तत्व है, तो इसका आंसर है वो है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन है भार के भार के हिसाब से बहुल, सबसे ज़्यादा बहुलता इसकी है। उसके बाद है लानोस घास के मैदान पाए जाते हैं। देखिए लान, लानोस जो है वेनेजुएला में है, कैंपोस ब्राज़ील में है, तो इसको कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसका जो आंसर है वो है वेनेजुएला। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने वैष्णव धर्म को संरक्षण प्रदान किया? तो इसका जो आंसर है ये है, जब मैं एंशिएंट हिस्ट्री के क्वेश्चन आंसर पढ़ा रहा था उसमें ये चीज़ कई बार मैंने मेंशन किया था। कई गुप्त सा, कई सारे गुप्त राजा थे जो कि वैष्णव धर्म के विष्णु के विष्णु के नाम को धारण किए थे। तो ये जो, उनको सबसे ज़्यादा प्रश्रय जो है गुप्तों ने ही दिया था। तो वैष्णव धर्म को सबसे ज़्यादा संरक्षण गुप्त ने गुप्तों ने ही दिया था, गुप्त शासकों ने। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश रोटी का डलिया कहा जाता है? तो ये है टेम्परेट ग्रासलैंड, इसका जो आंसर है डी आंसर सही है, शीतोष्ण घास भूमि, ठीक है। क्योंकि ये जो यूएस वाला जो पार्ट है उस पार्ट में यहाँ पर मक्के की खेती, गेहूं की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है। मिसिसिपी वाली जो मिसिसिपी वाला जो मैदान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो है, देखिए अब, अब ये देखिए क्वेश्चन, अब बहुत पैटर्न चेंज कर रहा है क्वेश्चन पूछने का। अगर आपने ढंग से बुक्स वगैरह नहीं पढ़ा है, केवल क्वेश्चन क्वेश्चन रट करके और प्रैक्टिस करके गए हैं तो काफ़ी मुश्किल है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सर्वाधिक दुष्प्रभाव क्या था? देखिए सर्वाधिक दुष्प्रभाव, अब ये आपको खुद डिसाइड करना है कि दुष्प्रभाव क्या था, तो आपको पता होना उस समय का सारे क्या कंडीशन था अठारह सौ सत्तावन के समय का, ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका जो आंसर है देखिए, हिंदू और मुसलमानों के बीच सांप्रदायिक विभाजन में वृद्धि, तो ऐसा नहीं हुआ था, ये 1909 से स्टार्ट हुआ था ज़्यादातर जो हिंदू मुस्लिम के बीच में हुआ था, और जो अंग्रेज़ों ने जो फूट डालना की डालने की कोशिश की थी। और बी है जो कंपनी से क्राउन की शक्ति को स्थानांतरण, तो ये तो सही बात है कि कंपनी से क्राउन को स्थानांतरण हो गया था, लेकिन ये कोई दुष्प्रभाव नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो सेना की चौकसी में वृद्धि, तो ये इन लोगों ने किया था, और ये जो अंग्रेज़ों और भारतीय सिपाहियों के बीच का रेशियो भी इन लोगों ने चेंज कर दिया था। तो इससे क्या था कि बहुत ज़्यादा ये निगरानी रखने लगे थे भारतीयों पे, तो ये है इसका आंसर, दुष्प्रभाव जो सबसे बड़ा था यही था। और स्थानीय राजाओं का शासन में महत्व कम हुआ, तो महत्व कुछ नहीं कम हुआ, कुछ ऐसे नेता थे जिनका और ये चहेते बन गए अंग्रेज़ों के, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो सी है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो निम्नलिखित में से किस शहर में भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट जिसकी शुरुआत मार्च 2022 से होगी? तो ये भी मैं करंट में देखिए पढ़ा चुका हूँ। इसका जो आंसर है वो है कोलकाता, ठीक है, वेस्ट बंगाल में शुरू हुआ है under water rail metro project. और नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस वर्ष में परंपरागत कृषि विकास योजना को शुरू किया गया है? ये भी करंट में मैं पढ़ा चुका हूँ। तो ये जो आंसर है इसका 2015। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोसल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर है डी, श्रावस्ती में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धारावी मलिन बस्ती किस शहर में स्थित है? तो ये मुंबई में है। नेक्स्ट है, एक तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए एक आदमी अपने दोस्त को बताता है कि वह मेरे पिता की पत्नी के इकलौते बेटे की बेटी है। तो तस्वीर वाली लड़की का आदमी से क्या रिश्ता है? तो इसका जो आंसर है वो ये होगा पुत्री, वो उसकी बेटी ही होती है। नेक्स्ट जो है, यूनिसेफ द्वारा बच्चों के अधिकार समर्थक अभिवक्ता के रूप में किस बॉलीवुड सेलिब्रिटी को नियुक्त किया गया है? तो इसका जो आंसर है वो है आयुष्मान खुराना। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन, नीति आयोग ने शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्र में रूपांतरण हेतु राज्य सरकारों के साथ कौन सी योजना शुरू की है? तो ये है साथ योजना, साथ प्रोग्राम है नीति आयोग, ठीक है, ध्यान रखिएगा, हो सकता है ये क्वेश्चन पीसीएस वगैरह में फिर से आ जाए, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, सात। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है? अब देखिए ये लार्जेस्ट की बात कर रहा है, तो मैं, मेरे हिसाब से लार्जेस्ट का मतलब जो है वो रिजर्व की बात कर रहा है, ठीक है। अगर प्रोड्यूसर होता तो शायद ये जरिया नहीं है प्रोड्यूसिंग में, प्रोडक्शन में, तो ये रिजर्व की बात है, उसी में लार्जेस्ट की बात की जा रही है, ठीक है। लार्जेस्ट का मतलब ही है कि अपने आप में एक वॉल्यूम को शो कर रहा है ये। नेक्स्ट जो है वो अब देखिए यहाँ से हिंदी स्टार्ट हो गया है और ये छुप गया है यहाँ पर, तो यहाँ जो है हिंदी स्टार्ट हो गया है यहाँ से। तो पहला क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से सार्वजनिक शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश उपयुक्त होगा? आप देखिए सार्वजनिक सब देशों में होने वाला ये नहीं होगा, साहित्य से संबंधित ये नहीं होगा, समूह से संबंधित नहीं होगा, तो इसका जो आंसर होगा वो है बी, सर्वसाधारण से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन सा ईश्वर का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो ये है इसमें देवराज, क्योंकि देवराज जो है वो इंद्र का पर्यायवाची है। जो व्यक्ति विदेश में रहता है इसको अप्रवासी बोलते हैं। किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं? तो अब ये देखिए दुस्साध ये ये गलत है। नाव तृष्ण ध्यातव्य, ध्यातव्य देखिए गलत है इसमें। पिपलिका नृशंस घनिष्ठ शांति देखिए शब्द गलत है, तो जो बच रहा है वही सही होगा, ठीक है। अब आदि से अंत तक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपयुक्त होगा? तो इसमें देखिए आदि से अंत आद्योपांत, क्योंकि बाकी जो अंतिम नहीं होगा, परिमित अप्रमेय नहीं होगा, तो यही सही है। अतिथि शब्द का सही विलोम क्या है? तो इसका जो आंसर है वो है आतिथेय।
जो मतलब अतिथि की सेवा करता है आतिथ्य, ठीक है, और इस ये सेवा करने की भावना को आतिथ्य बोलते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से शेर का पर्यायवाची नहीं है, तो देखिए इसमें मृगराज, शार्दुल, हस्ती, नाहर ये सब है, तो इसका जो आंसर है होगा वो सी है। निम्नलिखित में से नौका का पर्यायवाची है, तो इसका जो आंसर है वो है तरणी, ठीक है, इसका पर्यायवाची तरणी है। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, अब देखिए बात नहीं है, बाजा नहीं है, बिजली नहीं है, तो व्याघ्र सही है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आपका कृष्ण निम्न किस विकल्प में तत्सम शब्द का तद्भव नहीं है। अब देखिए ये जो है आ, बाकी रानी रागी ये सही है, ये है स्पर्श छूना, ये इसमें आपको कंफ्यूजन हो सक हो सकता है, लेकिन जो श्रृंगार है ना वो ऐसे लिखा जाता है ये, ठीक है, ये अगर ये रहता तब ये सही हो जाता, ठीक है, तत्सम तद्भव सी आर। नेक्स्ट जो है वो आपका निम्नलिखित में से व्यष्टि शब्द का विलोम कौन सा है, तो व्यष्टि का जो होगा विलोम समष्टि होता है। नेक्स्ट है आपका वाक्यांश के लिए सही शब्द नहीं लिखा गया है, जो शब्दों में व्यक्त न किया जा सके, अनिर्वचनीय, जिसके प्रति गहरा गहरा लगाव हो, विरक्त। तो इसका जो आंसर है वो है यही बी है, विरक्त, क्योंकि जिसके प्रति गहरा लगाव हो उसको जो है आसक्त, मतलब आसक्ति बोलते हैं ना, आसक्त रहता, आसक्त होता है वो, तो उसको आसक्त बोलते हैं। यहाँ विरक्त उसका विलोम इस्तेमाल कर दिया है। नेक्स्ट जो है वो आपका निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बिजली का पर्याय नहीं है, तो सलागा है। सलागा ये शायद स्तुति या प्रशंसा को बोलते हैं, तो सौदामिनी और चपला तड़ित ये तो कंफर्म है कि नहीं है, बिजली का पर्याय मतलब है। कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है, तो दीवा, दीवा दिन ये दोनों एक ही है, दीवा मतलब दिन ही है, बाकी तो सब है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, पिताजी ने मुझसे कहा। देखिए ठीक है, मीरा एक प्रसिद्ध कवि, देखिए ये तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। देखिए मीरा एक प्रसिद्ध कवि थी, ये गलत है, कवियत्री होना चाहिए ये। नेक्स्ट जो है वो आपका निम्नलिखित में से कदली, कदली केला के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तद्भव है ये, कदली तत्सम है। और निम्नलिखित में से अतिवृष्टि का विलोम अनावृष्टि है। और अनुगामी, अनुगामी अनुसरण करने योग्य को अनुगामी बोलते हैं। और नेक्स्ट ये आपका वर्तनी की दृष्टि से तो परिश्रम देखिए गलत है ये। अब देखिए ये जो है ये थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजिंग लग रहा है। देखिए इसमें परिषद भी सही है, परिमार्जित भी सही है, मेरे हिसाब से ये दोनों सही है। और ये पूछ रहा है वर्तमान की दृष्टि से कौन सा शुद्ध शब्द है, तो ये दोनों ही मुझे लग रहा है कि शुद्ध है, क्योंकि परिषद भी सही है, परिमार्जित भी सही है।
अब ये अलग बात है कि सौ और दो कुछ ऐसा अगर होगा तो, लेकिन मुझे तो देखने में दोनों सही लग रहा है और ये दोनों तो गलत है, परिश्रम और पड़ोसी ये गलत है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में सही विलोम का प्रयोग हुआ है? तो ये सापेक्ष निरपेक्ष का प्रयोग हुआ है, सही सही है। अनुलोम का विलोम, कृत्रिम, ये सब, ये सब गलत है। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है, कितना गठित शरीर है, राजा दशरथ के चार पुत्र और एक पुत्री थे, ये भी गलत है। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? तो ये जो है ये शुद्ध वाक्य लग रहा है। मैंने गुरु का दर्शन किया, ठीक है, तो ये भी गलत है। मैंने गुरु के दर्शन किए, राजा दशरथ के चार पुत्र और एक पुत्री थी। कितना गठित शरीर है, शरीर मतलब ऐसे गठित नहीं होगा, गठीला हो सकता है। निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, तो इसमें आगामी सही है, बाकी जो है वो आशीर्वाद ये भी गलत है, आशीर्वाद होना चाहिए, अंत्याक्षरी होना चाहिए, आहार होना चाहिए, ठीक है। और फिर उसके बाद देखिए ये जो है मे, मे का जो है आंसर होगा जो है मेघ है, ये पहली बार नाम सुना मैंने इसका भी, तो ध्यान रखिएगा, हो सकता है आ जाए। मेह का जो तत्सम होगा वो मेघ होगा। निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द, तो देखिए शोषक है, शोषक ऐसे नहीं लिखा जाता है, बाकी सारे सही हैं, मूल्यवान, भगवान और विराट। नेक्स्ट जो है निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, तो देखिए इसमें जो है पूर्ति है, क्योंकि पूर्ति ऐसे ऐसे होगा, ठीक है, बाकी नीति सही है, तिथि सही है और परिवार भी सही है। नेक्स्ट जो है वो आपके प्रश्न का समाधान मेरे पास है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है, सॉरी पूछ रहा है, तो इसमें आपके प्रश्न का समाधान मेरे पास है, बस यही वाला गलत है, क्योंकि प्रश्न का उत्तर होता है और समस्या का समाधान होता है, ठीक है, और इसमें बाकी सब सही है, तीन सब। और निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है, तो ये जो है इसका आंसर समर्पण होगा, क्योंकि समीक्षा में वर्तनी गलत है, सांसारिक होगा और सम्मान होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से पत्थर शब्द का पर्यायवाची नहीं है, तो ये पर्ण है, ये पत्ता होता है इसका मतलब। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रकाश का पर्याय नहीं है, तो ये सब प्रभा, दीप्ति, ज्योति तो है, नंदिनी नहीं है, ये छोटी बच्ची को कहा जाता है ये नंदिनी। और फिर नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, तद्भव, अब देखिए नंदिनी शायद इसको आप कंफर्म कर लीजिएगा किसको कहा जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है स्वामी, अस्थि, सर्प और हाथ, हाथ नहीं है क्योंकि हस्ती होता है इसका, तो तद्भव, तद्भव इसका जो है निम्नलिखित में से तद्भव शब्द हाथ है, बाकी जो है वो सब तत्सम है।
नेक्स्ट है जो आपका निम्नलिखित में से गृह का पर्यायवाची नहीं है तो भद्रा नहीं है, बाकी भवन आलय निकेतन है। निम्नलिखित में से कौन से समूह सभी, समूह के सभी शब्द गंगा के पर्यायवाची हैं? तो देखिए वीची जो है वो लहर का होता है, विष्णुपदी, पयस्विनी, कालिंदी, जमुना, ये भी नहीं होगा। और ये सूर्यजा अर्कजा, ये भी यमुना, ये सब ये भी नहीं होगा। तो ये जो इसका आंसर है सुरसरी, मंदाकिनी, त्रिपथगा, यही है गंगा का। जो पहले जन्मा हो, वाक्यांश के अर्थ को स्पष्ट करने वाला उचित शब्द है तो इसका जो आंसर होगा वो अग्रज है। निम्नलिखित में से वरदान शब्द का विलोम है तो इसका जो आंसर है वो है आपका अभिशाप। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम तद्भव युग्म सही नहीं है? तो आंसर है इसका जीर्ण जीर्ण का जो तद्भव वो शीर्ण नहीं होगा, ये तो इसके साथ में इस्तेमाल किया जाता है जीर्ण शीर्ण। ठीक है, नेक्स्ट है जो आपका निम्नलिखित में से तरुण शब्द का विलोम है तो इसका जो आंसर है वो है वृद्ध। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस युग में सही विलोम शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है? तो जय विजय, दोनों का मतलब एक ही है, ये विलोम नहीं है, जय विजय। ठीक है, बाकी लाभ हानि, बंधन मुक्ति और इच्छा अनिच्छा दोनों ये है। निम्नलिखित में से चंद्रमा, चंद्र का पर्यायवाची है तो मयंक होगा इसका। रजनीचर रज रजनीचर, अंबु, खनक, ये नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो आपका है निम्नलिखित में से अज्ञ शब्द के लिए उचित वाक्यांश का चयन कीजिए। तो जो कुछ न जानता हो उसको बोलते हैं अज्ञ। ठीक है, अज्ञ विज्ञ, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है। अज्ञ, विज्ञ, अभिज्ञ, अनभिज्ञ, ये आप जब भी जाइए तो इसको क्लियर करके जाइए। नहीं, कौन से समूह में तत्सम तद्भव शब्दों का सही युग्म नहीं है? तो देखिए हरिद्रा जो है वो हल्दी का होगा, हल्दी का, ठीक है, हरिद्रा और हल्दी, ठीक है, धूम्र, धुआं, अर्ध, आधा, भ्रमर, भौरा, ये सब ऐसा ऐसा ही है। नेक्स्ट देखिए इसमें यह है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द खल का विलोम होगा? ठीक है, तो खल का विलोम जो होगा खल दुष्ट होता है, सज्जन अच्छा आदमी होता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द युग्म अनुपयुक्त है? तो दिया सलाई माचिस ये अनुपयुक्त है। ठीक है, ये आंसर सही है। मतलब कटी और श्रोणी शब्द निम्नलिखित में से किस अंग के पर्यायवाची हैं? अब देखिए ये हो सकता है श्रोणी में लोग कंफ्यूज हो जाएं, लेकिन कटी तो कंफर्म है कि कमर को ही बोलते हैं। तो अब श्रोणी क्या है? कमर और पेट के बीच के भाग का जो होता है, मतलब कमर ही होता है ये। तो इसका जो आंसर होगा वो सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो गेंद का आकार गोल है, ये भी सही है। वह आम खा रहा है, ये भी सही है। वहाँ सभी वर्गों के लोग उपस्थित थे, ये भी सही है। इस पुस्तक में दस अध्याय, दस अध्याय देखिए गलत लिखा हुआ है, तो ये जो है यही अशुद्ध है। निम्नलिखित में से भौरा का तत्सम है भ्रमर, सही है ये बी ऑप्शन। निम्नलिखित में से किस समूह में सही विलोम शब्द नहीं है?
तो अब इसका जो आंसर है वो है निर्माण। बाकी सब यस अपयस मूढ़ ज्ञानी लौकिक अलौकिक ये सही है। विशेषण की दृष्टि से निम्न में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो अब देखिए इसमें सब सही है। इस वर्ष अधिक वर्षा के कारण फ़सल नष्ट हो गई। भगवान बुरे लोगों की बुरी कुदृष्टि से बचाए। अब देखिए बुरी भी है, कुदृष्टि भी है। कुदृष्टि का मतलब ये है कि बुरी दृष्टि, तो ये डबल यूज़ कर दिया। बाकी ये सब सही है, बी ऑप्शन इसका है। वे अपना भावी जीवन यही बिताएँगे और अधिकांश लोगों का यही विचार है। सब सही है, बस ये बी वाला जो है अशुद्ध है क्योंकि ये दो दो बार यूज़ किया है, बुरी और कुदृष्टि। निम्नलिखित में से तत्, में तत्सम शब्द का चयन करें तो इसका जो आंसर है वो है उपालंब। बाकी भौरा, आंवला और सुई ये सब है जो है तद्भव है। दुर्लभ्य शब्द के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्यांश उपयुक्त होगा? अब देखिए ये जो है दुर्लभ्य, लांघना समझ रहे हैं, लांघना मतलब पार करना, तो जिसे पार करना कठिन हो उसको दुर्लभ, दुर्लभ, दुसाध ये सब ऐसा करके है। तो बाकी तो सब इससे कोई संबंध नहीं है। तो इसका जो आंसर है वो है डी। और लास्ट जो है वो आपका निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए सही शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इसका जो आंसर है वो है शक्ति की उपासना करने वाला शाक्त। बाकी जो है जो सब कुछ जानता हो अल्पज्ञ, ऐसा नहीं है, सब कुछ जानने वाला बहुज्ञ होगा, सर्वज्ञ होगा सॉरी। शिव का उपासक ये भी वैष्णव नहीं होगा, जो हमेशा रहे क्षणभंगुर ये भी नहीं है। तो इसका जो आंसर है वो है बी। ठीक है, तो इस तरह से हमने ये देख लिया है इस पेपर को। और अगर आपको इसमें कोई भी आंसर गलत लग रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे, और मैं पिन कमेंट में डाल दूंगा उसे अगर सही हुआ तो। ठीक है, तो फिर मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।